Cement concrete pavement का अगर आप कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं और इस वीडियो में जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, अगर वो आपको मालूम नहीं है तो आप एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं और लाखों का नुकसान भी कर सकते हैं। क्या है वो प्रॉब्लम? एक बहुत ही छोटी सी बात है जो कि हर civil engineer, construction engineer, supervisor या जो भी कंस्ट्रक्शन साइट पर इन्वॉल्व है Cement Concrete Pavement के कंस्ट्रक्शन में, उनको ये पॉइंट ज़रूर मालूम होना चाहिए। वो पॉइंट है कि जब हम Cement Concrete Pavement की कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो हमारी जो कंक्रीट प्लांट से या हमारी साइट पर जो मिक्स हो रही है वो हमें कितनी देर में हमारी पेमेंट को ले कर लेना चाहिए, उसको फिनिश कर लेना चाहिए। अब मैं आपको यहाँ पे समझा दूँ, हमारा जो ये फ्लोरी होता है या टिपर होता है उसमें जब कंक्रीट को मिक्स किया जाता है उस टाइम से लेके जो कंक्रीट की हमारी लेइंग है और उसकी टेक्सचरिंग है, ये सारी जो प्रोसीजर है वो कितने टाइम पीरियड में हमें कंप्लीट करना है, इसके लिए हमारा जो स्पेसिफिकेशंस है, इंडियन स्पेसिफिकेशंस हैं, वो क्या बताते हैं, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। काफ़ी अच्छी जानकारी डियर फ्रेंड, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना। छोटी सी वीडियो है, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कुछ कमेंट्स हो या कुछ डिस्कशन हो तो मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पर मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए हम चलते हैं हमारी मोर्थ के clause number 602.9.4.2 placing of concrete. इस क्लॉज में यहाँ पे लिखा हुआ है the total time taken from the addition of the water to the mix until the completion of the surface finishing and texturing shall not be exceed 120 minutes when concrete temperature is less than 25 degree centigrade. ये बोल रहे हैं कि कंक्रीट में जो हमारी Cement Concrete का ड्राई मिक्स है उसमें पानी के एडिशन से लेके अगर हम टाइम को जोड़ें तो उसकी फिनिशिंग और टेक्सचरिंग तक का जो टाइम है, अगर हमारी कंक्रीट का टेम्परेचर लेस देन 25 डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसकी मिक्सिंग, लेइंग एंड टेक्सचरिंग का जो टाइम है वन, 120 मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और वहीं अगर हमारी कंक्रीट का टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में है तो वो टेम्परेचर हमारा 90 डिग्री 90 मिनट से ज़्यादा नहीं हो सकता है। अब यहाँ पर एक बात और आती है कि अगर हमारा कंक्रीट का टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा हो गया है तब क्या करेंगे? तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि किसी भी सिचुएशन में आपकी जो कंक्रीट मिक्स का टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो आपकी जो साइड पर जो एग्रीगेट है, रेत है, गिट्टी है, जो सीमेंट है, सीमेंट को तो आप ऐसी जगह पर रखिए जो कि धूप से बची रहे, धूप, मॉइस्चर या कोई भी नेचुरल हिंड्रेंस उस पर नहीं आने चाहिए। और आपकी जो एग्रीगेट है, जो रेत है, उसको आप थोड़ा सा वाटर स्प्रिंकल कर सकते हैं। जैसे अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है तो गर्मी के कारण हमारी गिट्टी गर्म हो जाती है, तो आप उसको मिक्स करने के पहले क्या कीजिए, जो स्टॉक है वहाँ पर आप पानी का छिड़काव करके उसको ठंडा कर सकते हैं। और कंक्रीट का जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड से कम ही आपको रखना चाहिए। और भी कुछ ज़रूरी बातें हैं, जैसे कि अगर हमारा जो कंक्रीट है उसको 28 दिन नहीं हुए हैं तो उसके ऊपर हमें कोई भी ट्रैफिक की मूवमेंट अलाउ नहीं करनी है। ओके डियर फ्रेंड, तो कैसी लगी है जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कुछ और डाउट आपके मन में है तो भी आप हमसे पूछ सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पर, Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप।